हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। तो मैं आज हाजिर हो गया हूं आप लोग के लिए एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर। दोस्तों, जैसा कि आप लोग थंबनेल देखकर ही समझ गए होंगे कि आज हम बात करने वाले हैं नमक के फ़ायदे के बारे में और नुकसान के बारे में। दोस्तों, नमक जानवरों के लिए कितना इम्पोर्टेंट है और जानवरों को नमक कितना देना चाहिए, दोस्तों आज इस बारे में बात करेंगे। और सर्दियों में कितना देना चाहिए और गर्मियों में कितना देना चाहिए, और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि जानवरों को नमक कौन सा देना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो का एंड तक आप लाजमी देखा करें। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर दें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं janwaro ko namak dane ke fayde के बारे में। तो सबसे पहले जो फ़ायदा इसका होगा दोस्तों, हाजमा आपका जानवर का दुरुस्त होगा। अगर आप जानवर को नमक देते हैं तो आपके जानवर का हाजमा दुरुस्त होगा, इसको भूख ज़्यादा से ज़्यादा लगेगी अगर आप जानवर को नमक अपने इसके खुराक में शामिल करके देते हैं। दोस्तों अगर आप bakriyon ko namak देते हैं तो बकरियों में दूध की मिकदार ज़्यादा हो जाएगी अगर आप bakriyon ko namak देंगे तो। दोस्तों और चौथा फ़ायदा इसका ये है कि आपका जानवर जो है पानी ज़्यादा पिएगा, पानी ज़्यादा पिएगा आपका जानवर तो ज़्यादा खुलेगा आपका जानवर और ज़्यादा बेहतर उसकी सेहत रहेगी अगर आप उसको जानवर को अपने नमक देते हैं। और दोस्तों सबसे मेन चीज़ जो है इसकी कैल्शियम की कमी को दूर करेगा। दोस्तों आपकी जानवर की कैल्शियम, जितनी भी आपके जानवर के अंदर कैल्शियम की कमी होगी उसको दूर करेगा। तो आपने जानवरों को नमक जो है बहुत लाजमी देना है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं जानवरों को नमक आपने कौन सा देना है। दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं कि आपने जो जानवरों को नमक देना है दोस्तों ये देना है उल्टे साइड वाला, जिसको मैं आपको हाथ लगा कर दिखा रहा हूं, ये वाला नमक। दोस्तों ये रॉक सॉल्ट है और ये जो है आपको पचास रुपये किलो के हिसाब से पड़ जाएगा और ये बहुत ही बेहतर है बनिस्बत दूसरे वाले के। दोस्तों आप इसकी क्वालिटी देखें, ये रॉक सॉल्ट कहलाता है, लोग इसको पिंक सॉल्ट भी करके बेचते हैं। और ये जो है आपको पचास रुपये का किसी भी मार्केट से मिल जाएगा, थोड़ा चमक चमक वाला होगा। तो दोस्तों आप जब भी लें तो वही वाला नमक लें, पचास रुपये किलो वाला। और दोस्तों ये वाला जो नमक है इसको थोड़ा सा आप अवॉइड करें, ये वाला नमक ना लें, क्योंकि दोस्तों ये लोग सस्ता करके लोग ले आते हैं और इससे जानवरों को नुकसान होता है। ये जो नमक इस्तेमाल होता है चमड़ा साफ़ करने के लिए इस्तेमाल होता है। दोस्तों इसके अंदर थोड़ी मट्टी मट्टी होगी, इसकी कंडीशन आपको दिखाने का मकसद यही है दोनों नमक के आप देख लें कि अगर आप लोग ये वाला नमक लेते हैं तो ये वाला नमक आप ना लें, जबकि तीस से पैंतीस रुपये किलो मिलता है, पच्चीस रुपये भी मिल जाता है, तीस रुपये भी मिल जाता है। तो ये वाला आपने नमक नहीं लेना, आपने लेना है नमक वो वाला, दूसरा वाला नमक ही आप लोगों ने लेना है जो कि आपको पचास रुपये का किलो में पड़ जाएगा। तो ये बेहतर है इस वाले नमक से, साफ़ सुथरा नमक है, आपने अपने जानवरों को यही वाला नमक देना है। तो दोस्तों अच्छा, अब मैं आप लोग को बताता हूँ कि मैं अपने जानवरों को नमक किस तरीके से देता हूँ। मैं अपने जानवरों को नमक अपनी खुराक के अंदर शामिल करके देता हूँ। दोस्तों इसका थोड़ा चूरा बना लेता हूँ मैं, अपने जानवरों को थोड़ा तोड़ के इसके अंदर शामिल करके दे सकता हूँ। आप चाहें तो आप इसको जो है लटका कर भी दे सकते हैं नमक को, जिस तरह आप चाहें आप इसको बांध के भी दे सकते हैं नमक, जिस तरह लटका देते हैं ब्लॉक वगैरह, या आप इसके चारे में, वनडे में, जिस तरह भी आप चाहें आप इसको दे सकते हैं। अच्छा दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इसके फ़ायदे के बारे में, इसके और भी फ़ायदे के बारे में। दोस्तों अगर आप जानवरों को अपने नमक देते हैं तो आपके जानवरों का खून का बहाव जो है दुरुस्त होगा और आपका जानवर जो है फरवा होगा इससे। अच्छा, कैल्शियम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। कैल्शियम इसकी जो है कैल्शियम की कमी को दूर कर देगा और जानवरों की हड्डियाँ मजबूत होती हैं इससे नमक खिलाने से, और जितनी हड्डियाँ मजबूत होंगी और उतना ही जानवर जो है ताकतवर होगा। तो दोस्तों आपने नमक जो है इनको लाजमी देना है, इनकी डाइट में लाजमी शामिल करना है। और जिस तरह मैंने चूरन वगैरह दिया है, लोग काला नमक भी देते हैं। दोस्तों काला नमक जो है काफ़ी तेज़ होता है, वो अक्सर जो है चूरन वगैरह या मसाले वगैरह में इस्तेमाल होता है। जिस तरह मैंने मसालों की वीडियो आप लोग को दिखाई हुई है, तो उसके अंदर मैंने जो है काला नमक इस्तेमाल करा है, वो ज़रा तेज़ होता है, तो वो आप जो है नमक ना दें। इसके बजाय ये जो है आप ये रॉक सॉल्ट दें, पिंक सॉल्ट जो कहलाता है अच्छी क्वालिटी का, आप ये वाला नमक जानवरों को दें। अच्छा, ये नमक जो है आप अब गब्बन बकरियों को भी दे सकते हैं, छोटे बच्चे बड़ों सबको आप दे सकते हैं। और दोस्तों अगर आप चारे के अंदर मिलाकर दे रहे हैं तो आपने इससे ज़्यादा नहीं देना जितना मैंने आपको दिखाया, आधा चम्मच एक टाइम पे आधा चम्मच देते हैं। अगर आप दो टाइम पे चारा दे रहे हैं तो उस टाइम पे देते हैं। अगर आप ब्लॉक नहीं रखना चाह रहे हैं नमक का तो, तो आप इस तरीके से आप तोड़ के या चूरा बना के आप इस तरीके से इसको दे सकते हैं। तो मैं आप लोग को अपनी बकरी को खिला के भी दिखाता हूँ। तो ये देखें दोस्तों कितने ही शौक़ से खा रही है। तो नमक इसको काफ़ी ज़बरदस्त लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है। तो इस तरीके से ये जो है आसानी के साथ खा लेती है। दोस्तों इसके नुकसान नहीं है इतने और फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। तो दोस्तों अगर आप नहीं देंगे तो आपके जानवर का जो है हाज़मा ठीक नहीं होगा, इसको भूख भी नहीं लगेगी और आपकी जानवरों की हड्डियाँ जो कमज़ोर होंगी। अक्सर जो बकरियाँ जो बच्चे देने वाली होती हैं, अगर आप उनको नमक नहीं देते तो उनके बच्चे भी वीक पैदा होते हैं, उनकी हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं, जल्दी वो खड़े नहीं हो पाते। तो दोस्तों गब्बन बकरियों के लिए नमक सही है और जानवर पानी भी नहीं पीते। अक्सर जब हम नमक नहीं देते तो अगर आप जानवर को पानी पिलाना चाह रहे हैं तो पानी पीने से जानवर खुलता है। तो अगर आप लोग इसको नमक नहीं देंगे तो आपका जानवर पानी भी ज़्यादा नहीं पिएगा और पानी नहीं पिएगा तो उतना खुलेगा नहीं। तो दोस्तों आप लोगों ने नमक को लाजमी अपनी डाइट के, जानवरों के डाइट के अंदर शामिल लाजमी करना है आप लोगों ने। तो अगर मेरा इस वीडियो से मुतल्लिक कोई भी आप कुछ पूछना चाह रहे हैं या मुझसे कोई चीज़ रह गई हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो I hope दोस्तों आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप चाहते हैं कि आप ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मज़ीद देखते रहें तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना है ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मैं मिलूँगा आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।